नमस्कार बच्चों, संस्कृत की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। आज हम लोग प्रथम अध्याय को सुभाषितानी को आगे बढ़ाते हैं। कल हमने सुभाषितानी के चार श्लोक पढ़े थे, आज हम लोग पांचवा श्लोक पढ़ने जा रहे हैं और बहुत ही सुंदर श्लोक हैं, ध्यान दीजिएगा, देखिएगा। धन धान्य प्रयोगेषु विद्यायाः संग्रहेषु च आहारे व्यवहारे च त्यक्त लज्जा सुखी भवेतः। बहुत ही सुंदर बात बताई हमारे विद्वानों ने, संस्कृत के साहित्यकारों ने। धन धान्य प्रयोगेषु, धन और धान्य, धान, धान में समझते हो बच्चों, जिसमें गेहूं, चावल, अनेक प्रकार के जो हमारे अनाज आते हैं, उस धान। तो देखिए आप भावार्थ में भी दे रखा है यहाँ पे, और यहाँ पे शब्दार्थ में भी दे रखा है। धन धान्य प्रयोगेषु, धन और धान्य के प्रयोग में, धन और धान के प्रयोग में, विद्यायाः संग्रहेषु च, विद्या को संग्रह करने में, विद्या को इकट्ठा करने में। भाई विद्या को इकट्ठा कैसे करते हैं? कोई बाजार में ऐसा थोड़ी है कोई बिखरी हुई पड़ी है उसको चुन चुन के ला करके हम लोग इकट्ठा कर ले। इसका तो हम गहराई से अध्ययन करेंगे, मनन करेंगे, चिंतन करेंगे, तब जाकर के विद्या इकट्ठी होगी हमारे इस मस्तिष्क में, दिमाग में। तो हमारे इस संतों ने, इस विद्वानों ने कहा है, धन और धान के प्रयोग में और विद्या को संग्रह करने में और आहारे व्यवहारे, आहार कहते हैं भोजन को। भाई लोग हमें भूख लगी है, भूख लगी है तो हमें भोजन करना ही पड़ेगा। और जब हम भोजन करेंगे तो हमारी इस पेट की जो अग्नि है वो शांत होगी, जो हमारी उदराग्नि है वो शांत होगी। और यदि हमने अपने आहार के अंदर किसी भी प्रकार की लज्जा रख लिया, संकोच रख लिया, कभी-कभी बच्चे ऐसे होते हैं ना, कहीं हम लोग अतिथि के रूप में किसी के घर जाते हैं तो बच्चे लोगों को बड़ा मतलब उसको शर्म आती है, लज्जा आती है, वो आहार करने में थोड़ा सा हिचकिचाते हैं कि मैं नहीं खाऊंगा या नहीं ये चाय दूध मैं नहीं पीऊंगा, तो वो ऐसी लज्जा बच्चे करते हैं, तो उस, उसका क्या फ़ायदा होता है? कोई फ़ायदा नहीं होता, उसका नुकसान होता है। यानी कि उल्टा हम लोगों को जब भूख लगती है तो हमारा जो स्वास्थ्य बिगड़ता है। तो हमें आहार के अंदर और अपने व्यवहार के अंदर व्यवहार कैसा? कि एक दूसरे के प्रति सम्मान की भावना, संस्कार, शीलता, शील गुण, है ना, विनयता, इस प्रकार का व्यवहार जो हमारा है, उसको है जो त्यक्त लज्जा, उसके अंदर, इन बातों के अंदर हमने अपनी लज्जा को त्यक्त कर दिया है, त्याग दिया है, तो हम क्या हो जाएंगे? सुखी भवेत, हम लोग सुखी हो जाएंगे। वापस देखेगा, जो व्यक्ति जो व्यक्ति धन धान के प्रयोग में और विद्या को संग्रहण करने में और आहार में और व्यवहार में त्यक्त लज यानी लज्जा को त्याग देता है, वो जीवन में सुखी होता है। तो प्यारे बच्चों, हमें भी धन और धान के प्रयोग में, विद्या को संग्रह करने में, अपने आहार में, भोजन करने में और व्यवहार में कभी भी लज्जा नहीं रखनी चाहिए, लज्जा को त्याग देना चाहिए। त्यक्त लज्जा, लज्जा को त्यागने वाला व्यक्ति कैसा होता है? सुखी होता है। तो आपको यदि सुखी रहना है तो क्या करना होगा? धन धान का प्रयोग, विद्या का संग्रह और आहार और व्यवहार में, इन सब बातों में अपनी लज्जा को त्यागनी पड़ेगी। भैया, धन धान के प्रयोग में लज्जा रखोगे, विद्या को संग्रहण करने में लज्जा रखोगे। कई बच्चे क्लास में बैठे रहते हैं, उसको अपने गुरुजी से, अपने टीचर से कुछ पूछना होता है और पूछना होता है तो उस बच्चे को लज्जा आती है कि मैं कैसे बच्चों में, बच्चों के सामने, पूरी क्लास के सामने कैसे मैं पूछूं ये क्वेश्चन। तो वो लज्जा क्या करती है? उसको हानि पहुंचाती है, वो सुखी नहीं रहेगा, वो कमी वो उसके जीवन में रह जाएगी। इसलिए बच्चों, हमें हमेशा अपने गुरुजी के सामने कभी भी किसी प्रकार की प्रश्न को पूछते वक्त किसी प्रकार की शंका नहीं करनी चाहिए। अगर हम प्रश्न को नहीं पूछेंगे तो समस्या का समाधान नहीं होगा। तो इसलिए संतों ने, विद्वानों ने कहा है कि इस प्रस्तुत श्लोक में ये बताया है कि प्रस्तुत श्लोक में संकोच अथवा लज्जा कहाँ नहीं करनी चाहिए। एक तो अपने इसका सदुपयोग उपदेश देते हुए ये कहा गया है कि धन और धान्य के प्रयोग में, विद्या प्राप्ति में, भोजन करने में, व्यवहार में संकोच या लज्जा को छोड़ देना चाहिए। और जो संकोच और लज्जा को छोड़ देता है, जिससे व्यक्ति सुखी हो जाता है, इनमें लज्जा करने से व्यक्ति को कष्ट उठाना पड़ता है। जैसे भोजन के समय संकोच करने से व्यक्ति भूखा ही रह जाता है। किसी के घर जाते हैं और वहाँ हम लोग ठहरते हैं और वो हमारा अतिथि सत्कार करते हैं और हमारे लिए भोजन लेके आते हैं और हम लोग उसमें लज्जा कर लेते हैं। भूख तो लगती है, जायकेदार भोजन आता है और हम कहते नहीं नहीं सर, हम तो खा के आए हैं, हमें भूख नहीं है, खा के आए हैं।
हमने लज्जा कर लिया तो निश्चित रूप से हम लोग क्या भूखे मर जाएंगे। तो भोजन के अंदर, व्यवहार में, विद्या को ग्रहण करने में और धन धान के प्रयोग में कभी भी लज्जा नहीं करनी चाहिए। जो व्यक्ति लज्जा करता है वो कभी भी सुखी नहीं रहता है। ओके, समझ में आ गया ना? बढ़ते हैं आगे। इस पाठ का अंतिम और छठा श्लोक हम पढ़ने जा रहे हैं। समावशीकृति लोके समया किम न साध्यते शांति खड़ंग करे यस्य किम करिष्यति दुर्जनः। क्या लिखा हुआ है? समावशीकृति लोके समया किम न साध्यते, अर्थात समा, समा करना, वशीकृति वश में कर लेती है लोके इस संसार को, वशीकृति है ना, वशीकरण कर लेती है लोके इस संसार में। समया किम न साधते, यानी कि समा किम न साधते, क्या नहीं कर सकती है, समा क्या नहीं कर सकती है, समा तो इस संसार को वश में कर लेती है। क्या बताया? समा वशी करते लोके, समा वशीकरण कर लेती है इस संसार में। समया किम न साधते, अर्थात समा क्या नहीं कर सकती। भैया, आपने अपने घर के अंदर चाय का प्याला तोड़ दिया या कोई सामान उसको तोड़ फोड़ कर दिया, अब आपने है जो ये गलत काम कर दिया, घर बाहर से पापा जी गुस्से में जब शाम को लौटते हैं तो बड़े गुस्से होते हैं, फिर भी आपको वो क्षमा कर देते हैं, आप उससे सॉरी वॉरी मांगते हैं तो क्षमा कर लेते हैं। तो आपके दिल के अंदर अपने पिताजी के प्रति एक जगह बन जाती है, आप उनके वश में बन जाते हो, वशीकरण हो जाते हो कि मैंने इतना नुकसान करने के बावजूद भी हमारे पिताजी ने हमें माफ कर दिया है, हमें क्षमा कर दिया है, तो आप उसके वशीभूत हो जाते हो। अर्थात क्षमा क्या नहीं कर सकती, क्षमा इस संसार को वश में कर सकती है, क्षमा इस संसार को वशीकरण कर सकती है, क्षमा सब कुछ कर सकती है। इसलिए इस क्षमा बहुत बड़ा क्या हो गया, एक बहुत ही बड़ा गुण हो गया है। इसे इस श्लोक के अंदर, प्रस्तुत श्लोक में क्षमाशीलता के महत्व को बताया गया है। और इसमें क्या गया है कि क्षमाशीलता से संसार में सभी को वश में कर सकते हैं, सभी को वश में किया जा सकता है। और अगली बात, शांति खड़ंग करे, करे का मतलब होता है हाथ।
करे का कर का तात्पर्य क्या होता है बच्चों? हाथ, हस्त, करे। शांति खड़ंग का तात्पर्य होता है बच्चों तलवार। तो हाथ के अंदर कैसी खड़ंग है? शांति रूपी तलवार है बच्चों। और जिसके हाथ में ये शांति रूपी तलवार है बच्चों, शांति खड़ंग करे यश्य, जिसके हाथ में ये शांति रूपी तलवार है, यानी कि जो व्यक्ति शांत चित्त वाला है, समाजशील व्यक्ति है, किम करिष्यति दुर्जन, उसका दुर्जन कुछ भी नहीं कर सकता है। उसका दुर्जन कुछ भी नहीं कर सकता है, क्योंकि उसके पास में कैसी तलवार है? शांति रूपी तलवार है। यदि गुस्से वाला व्यक्ति होगा तो क्या करेगा? जो आपस में झगड़ा करते हैं ना, कोई एक मारता है तो वो उसको दो मारने का प्रयास करता है। तो प्यारे बच्चों, इस प्रकार से एक छोटी सी बात मेरे को स्मरण में आ गई है। कालिदास जी हमारे एक महान कवि हुए थे, संस्कृत के बहुत बड़े विद्वान हुए थे। उनको शेक्सपियर के नाम से जाना जाता था। कहते हैं कि कालिदास जी बचपन में बड़े मूर्ख व्यक्ति थे। कैसे मूर्ख थे? एक बार जैसे कि ये वृक्ष है, वो यहाँ बैठ करके कुल्हाड़ी से इस टहनी को काटते थे। तो बच्चों, जब यहाँ से इस वृक्ष की टहनी को काटा जाएगा तो निश्चित रूप से कालिदास जी भी इस टहनी के साथ में नीचे गिरेंगे नहीं गिरेंगे? तो इतनी मूर्खता तो कोई व्यक्ति करता ही नहीं। एक बार एक राजा की राजकुमारी थी, वो बड़ी विद्वान, विदुषी, प्रखंड शास्त्रों की जानकार थी वो। तो उसने अपने पिताजी से कहा कि मैं जो एक ऐसे विद्वान के साथ में विवाह करूँगी जो है मेरे इस मूक प्रश्नों का उत्तर देगा। यानी कि मैं इशारों के साथ में, संकेत के साथ में उस प्रश्नों को पूछूँगी और मेरे प्रश्नों का उत्तर वो देगा तो उसी के साथ में ही मैं विवाह करूँगी। राजा ने उस नगर के सारे विद्वानों को, सारे लोगों को बुलाया और एक तरफ़ राजकुमारी को बिठा दिया गया। जैसे मान लीजिए यहाँ पे सिंहासन लगा दिया गया राजकुमारी बैठी हैं, यहाँ सामने कुछ राजा लोग आके बैठते थे और वो इशारे के अंदर प्रश्न पूछती और वो राजा लोग यहाँ उनके प्रश्नों का उत्तर देने के लिए बैठे थे। किंतु बहुत सारे विद्वान, बहुत सारे राजकुमार आए, इस राजकुमारी के प्रश्नों का उत्तर नहीं दिया। जब एक कोई राजा वहाँ से निकला था तो कालिदास जी, वो शेक्सपियर क्या कर रहे थे, वो उसी वृक्ष पर बैठे बैठे क्या कर रहे थे, डाली को काट रहे थे। तो उस राजा ने कहा, सबको बुलाया क्यों नहीं, इसको भी यहाँ से ले चलते हैं। तो वो मेला कुचेला कपड़े पहने हुए वो कालिदास जी वहाँ पहुँचते हैं, वो भी वहाँ बैठते हैं और वो राजकुमारी अपने संकेतों के माध्यम से उस कालिदास जी को, उस बच्चे को, बचपन के शेक्सपियर को प्रसन्न करती है। दूर से संकेतों के अंदर वो एक अंगुली ऊपर उठाती है। एक अंगुली ऊपर उठाने के बाद में कालिदास जी उस प्रश्न का मतलब कुछ और समझते हैं और वो दो अंगुली ऊपर उठाते हैं। लेकिन जैसे ही उन्होंने दो अंगुली ऊपर उठाई तो उस राजकुमारी ने उस मन में ही उस प्रश्न का उत्तर उसको सत्य समझ लिया। तो उसको एक्सेप्ट करते हुए अगले प्रश्न के अंदर वो पाँच अंगुली इस प्रकार से उस कालिदास जी को बताती है। तो कालिदास जी उस प्रश्न को कुछ अलग समझते हुए वो इस प्रकार से संकेतों के माध्यम से अपनी हाथ को बंद करके, इस मूर्ति को बंद करके उसके सामने प्रस्तुत करते हैं। तो राजकुमारी अपने प्रश्न का उत्तर है जो सही मान लेती है। इस प्रकार से वो उस कालिदास से प्रसन्न होकर के अपने पिताजी से, अपने उस नगर के राजा से बोलती है कि इस विद्वान के साथ में मैं शादी करने के लिए तैयार हूँ। उस मेले कुचले पहने हुए उस कालिदास जी को नहला करके, तैयार करके, बड़े सज्जीभूत करके उस राजकुमारी के साथ में शादी करा दी जाती है। उसको बहुत सारा धन दे दिया जाता है और एक नगर का राज भी उसको दे दिया जाता है। बड़े ही धन के साथ में और दासियों के साथ में और कई प्रकार के मंत्रियों के साथ में उसको वहाँ से रवाना कर दिया जाता है। लेकिन डोली में बैठे बैठे उस राजकुमारी ने फिर कालिदास जी से कहा कि हे प्रभु, हे स्वामी, आपने मेरे प्रश्न का जो उत्तर दिया तो उसका मतलब क्या, अब मुझे आप मौखिक रूप से समझा दिया, समझा दीजिएगा। तो कालिदास जी ने कहा कि अब राजकुमारी जी रहने दीजिए, जो भी आपने प्रश्न पूछा मैंने आपका उत्तर दिया, आपने उसको एक्सेप्ट कर लिया तो निश्चित रूप से वो राइट होगा। तो नहीं, वो उस राजकुमारी ने थोड़ा सा जिद किया। तो राजकुमारी ने कहा कि जब मैंने एक अंगुली ऊपर उठाई तो आपने दोनों अंगुलियाँ ऊपर उठा करके मेरे इस प्रश्न का उत्तर कैसे दिया।
तो राजकुमारी ने ऐसा प्रश्न पूछा तो कालिदास जी ने कहा, पहले मुझे ये बताइए, आपने इस प्रश्न का मतलब क्या था? आपके इस प्रश्न का मतलब एक उंगली ऊपर उठाई। तो राजकुमारी ने कहा, मैंने कहा, ईश्वर एक होता है, परमात्मा एक होता है। तो कालिदास जी ने कहा, मैंने ये सोचा तू मेरी एक आँख फोड़ने वाली है, इसलिए मैं तेरी दोनों आँखें फोड़ दूँगा। तो राजकुमारी के अरे बाप रे, वो सब सर पकड़ कर पछताने लग गई यार ये तो बहुत बड़ा मूर्ख निकला। मैंने तो ये सोचा था कि मैंने एक अंगुली ऊपर उठाई कि परमात्मा ईश्वर एक होता है और आपने दो उंगली ऊपर उठाई तो मैंने सोचा इसकी दो ब्रांच है, आत्मा और परमात्मा। इसका आंसर ये समझा मैंने और उसको एक्सेप्ट कर लिया मैंने। और आपने तो ऐसा समझा कि तू मेरी एक आँख फोड़ेगी, मैं तेरी दोनों आँखें फोड़ दूँगा। अरे बाप रे, ये तो बहुत बड़ा मूर्ख निकला। उसके बाद में उस राजकुमारी ने कहा, मेरे दूसरे प्रश्न का उत्तर आपने क्या समझा? प्रश्न क्या समझा? कि आपने क्या पूछा था? तो मैंने तो कहा कि ये पाँच उंगलियाँ ऊपर उठाई तो इंद्रियाँ पाँच होती हैं। जो इंद्रिया है वो पाँच होती है। तो कालिदास जी ने कहा, अरे अब जाने भी दो ना, क्या करना? कि नहीं, आपको बताना ही होगा। तो मैंने ये सोचा कि आपने ऐसे ऊपर हाथ उठाया था, मैंने कहा आप मेरे को थप्पड़ मारने वाली हो, मैंने कहा मैं आपको गुस्सा मारूँगा। ऐसे करके मैंने इस प्रश्न का उत्तर दिया था। राजकुमारी वहाँ खफा हो गई कि मैंने सोचा कि इंद्रियाँ पाँच होती हैं, ये कह रहा है कि इनको वश में करना चाहिए। इनका आंसर मैंने ये समझा और ऐसे समझ करके मैंने आपको एक्सेप्ट कर लिया। इस प्रकार से उस राजकुमारी वो ठगी गई उस कालिदास के द्वारा। लेकिन उनकी वजह से ही कहते हैं ना, इस जीवन में, इस संसार में स्त्रियों की वजह से लोग आगे बढ़ते हैं और अगर व्यक्ति की उन्नति और अवनति होती है वो स्त्री के द्वारा ही होती है। तो उस कालिदास जी ने वहाँ से जब उस अपनी पत्नी का जो उसका पत्नी से प्रेरित होकर के एक बहुत बड़े विद्वान बन गए। इस संसार में आज हम कालिदास जी को पढ़ते हैं और संस्कृत के बहुत बड़े विद्वान बने। उन्होंने सात रचनाएँ लिखी हैं, दो महाकाव्य, तीन गीति काव्य और दो खंड काव्य। इस प्रकार से सात रचनाओं का निर्माण किया उसने। तो आज कालिदास जी को हम लोग इस संसार में इसको पढ़ते हैं, याद करते हैं। तो ये एक छोटी सी घटना थी कि जिस प्रकार से लोगों के जो है ना, लोगों के मन के अंदर लोग है जो क्षमाशील कम होते हैं, शांति की भावना कम रखते हैं, वो एक दूसरे के ऊपर कि इसने मेरे को एक मार दिया मैं इसको दो मारूँगा, या इसने मेरे को ये कह दिया मैं इसका ये नुकसान करूँगा। तो ऐसी स्थिति, ऐसा सोचने वाले कभी जीवन में आगे नहीं बढ़ते हैं। इसलिए हमारे इस विद्वानों ने कहा है कि क्षमाशीलता के महत्व को दर्शाते हुए कहा गया है कि क्षमाशीलता से संसार में सभी को वश में कर सकते हैं हम लोग, सभी कार्यों को सिद्ध किया जा सकता है। और ये शांति, जो समा शांति रूपी तलवार अगर किसी के हाथ में है तो वो दुर्जन व्यक्ति भी उसका कुछ भी नहीं अहित कर सकता है, उसका नुकसान कुछ भी नहीं कर सकता है। अर्थात क्षमाशीलता एक सर्वश्रेष्ठ शस्त्र है। तो प्यारे बच्चों, हमें भी क्षमा करने का गुण हमारे अंदर होना चाहिए।
तो इस प्रकार से आपको इस श्लोक के माध्यम से क्षमाशीलता के गुण को जाना है और मैं आशा करता हूं कि यह श्लोक आपको समझ में आ गया होगा। तो इसी के साथ में यह हमारा जो अध्याय है वो आज समाप्त होता है। तो कुछ प्रश्न उत्तर है इसके हम लोग देख लेते हैं। तो देखिएगा इनके प्रश्न उत्तर। जो पहला जो क्वेश्चन आपका है, सर्वान श्लोकान स स्वरम गायतः। आपको सभी श्लोकों को स्वस्वर गायत यानी गाना नहीं है, इसको याद करना है। घर में गा गा करके इसको याद करना है बेटे, अपने समय के अनुसार सभी श्लोक को संस्कृत में याद करना है। आपके एग्जाम के अंदर भी संस्कृत में श्लोक लिखने का एक प्रश्न आता है, तो आपको है ये छह सात श्लोक जितने भी इस अध्याय के अंदर दे रखे हैं सभी को श्लोक याद करने हैं और उनका हिंदी अनुवाद भी आपको याद करना है। दूसरा जो क्वेश्चन आपका है, यथा योग्यम श्लोकानाम मेलित। जैसा योग्य है, जैसा हमने अपने लेसन के अंदर पढ़ा है उसके अनुसार श्लोक की लाइन को अपनी अगली लाइन से मिलाना है। जैसे कि पहली लाइन दे दी, धन धान्य प्रयोगीषु। अब यहां पे धन धान्य प्रयोगीषु विद्याया संग्रहेषु च, ये जो श्लोक की लाइन है उसकी ये लाइन उसको पूर्ण करती है श्लोक को। फिर अगली लाइन है विस्मयो नहीं कर्तव्य। पिछली क्लास में हमने पढ़ा था कि हमें आश्चर्य नहीं करना चाहिए क्योंकि बहुरत्ना वसुंधरा, इस वसुंधरा पर, इस पृथ्वी पर बहुत सारे रत्न हैं। फिर हमने एक श्लोक और पढ़ा था, सत्येन धारिते पृथ्वी, तो इसका ये होगा सत्येन तपते रवि ही। फिर अगला सद्भीर विवादम मैत्री च और न सद्भि किंचित आचरेत। सज्जनों के साथ में विवाद और मित्रता दोनों कर सकते हैं, लेकिन दुर्जनों के साथ में कुछ भी आचरण नहीं कर सकते हैं। अब रही लास्ट की लाइन, तो बच्चों ये लास्ट की लाइन और इसमें बची हुई लास्ट की लाइन दोनों को मिला लीजिएगा। आहारे व्यवहारे च त्यक्त लज सुखी भवेत। पहला क्वेश्चन आपका। दूसरा क्वेश्चन, पृथ्वी केन धार्यते।
पृथ्वी किसके आधार पर धारण की गई है? तो केना, एक पद में उत्तर देना है, सत्येना। इसका उत्तर हो जाएगा सत्येना। पृथ्वी केन धारिते, सत्येन धारते। कई संगति कुर्वित, किसकी संगति करनी चाहिए? इसका उत्तर यही मिल रहा है अभी। अभी देखा था, सद्भी। सद्भीर संगति कुर्विता, सद्भी। इसका, इस प्रश्न को देखिएगा। पृथ्व्याम कति रत्नानि? पहला ही हमने पढ़ा था। पृथ्व्याम त्रीणि रत्नानि। जलम अनम सुभाषितम मूढ़े पाषाण खंडेशु रत्न संज्ञा विधेयते। अर्थात पृथ्वी पर कितने रत्न बताए? कत्ती रत्नानि, त्रीणि रत्नानि। कौन कौन से हैं? जलम अनम सुभाषितम। पिछली क्लास में पढ़ाया था आपको, याद होगा आपको। और इसी श्लोक का प्रश्न यह है, मूढ़े कुत्र रत्न संज्ञा विधेयते? मूढ़े पाषाण खंडेशु रत्न संज्ञा विधेयते। जो मूर्ख लोग हैं वो पत्थर के टुकड़े को रत्नों की संज्ञा देते हैं, जबकि रत्न तो तीन ही है। इस प्रश्न में पृथ्व्याम कति रत्नानि? त्रीणि रत्नानि, तीन रत्न ही है। कौन कौन से हैं? जलम अनम सुभाषितम। लेकिन मूर्ख लोग तो किसको रत्न संज्ञा? पाषाण खंडे सुपत्र के टुकड़े को रत्न संज्ञा देते हैं। ये देखिएगा, ये प्रश्न, ये प्रश्न रेखांकित पदानि अधिकृत्य प्रश्न निर्माणम कुरुत। जिस पद के नीचे रेखा खींची गई है, जो पद जो है रेखांकित है, उस पद को आधार मान करके प्रश्न का निर्माण करना है। तो यहां देखेंगे वसुंधरा बहुरत्ना भवती, यहां पे आपके जो रेखांकित पद है वसुंधरा, तो यहां इसकी जगह लिखेंगे हम लोग, इसकी जगह लिखेंगे का, का बहुरत्ना भवती, ये प्रश्न बन जाएगा। ये का, इसकी जगह का लिखने के बाद में प्रश्नवाचक चिन्ह लगा देना है। ये आंसर है। विद्याया संग्रेशु त्यक्त लज्जा सुखी भवेत, तो कश्या संग्रेशु त्यक्त लज्जा सुखी भवेत, इसकी जगह लिखना है कश्या। सत्येन वाति वायु, तो सत्येन इसकी जगह लिखना है केन वाति वायु। सद्भि मैत्रीम कुर्वीत, किम मैत्रीम कुर्वीत। सद्भि एव सासिता किम एव साहसितः, इस प्रकार से यहाँ इस रेखांकित शब्दों के साथ में सद्भि किम कुर्वित, सद्भि मैत्री कुर्वित। तो रेखांकित शब्दों के जगह अपन को इस प्रश्नवाचक शब्द लिख करके प्रश्न का निर्माण करना है। आगे बढ़ेंगे। प्रश्न जो है अगला जो प्रश्न बन रहा है अपना, वो है प्रश्न का उत्तर लिखना है पूरी वाक्य में। त्यक्त लज कुत्र सुखी भवेत। हमने एक श्लोक पढ़ा था, वो श्लोक क्या था हमारा? त्यक्त लज सुखी भवेत। अगर हम बात करते हैं उस श्लोक की, तो हमने कहा था जो अपने आहार को, व्यवहार को, धन धान के प्रयोग में और विद्या के संग्रह में जो उसको लज्जा त्यागता है, वो व्यक्ति कैसा होता है? सुखी भवेत। धन धान्य प्रयोगेषु विद्या संग्रहेषु आहारे व्यवहारे च त्यक्त लज सुखी भवेत। उस श्लोक को लिखना है पूरा, उसका उत्तर हो जाएगा। कुत्र विस्मय न कर्तव्या, तो इस प्रति पर विस्मय न करना चाहिए। इस प्रति पर क्या है? इस प्रति पर मैंने कहा था समाधान, धैर्य, कई प्रकार के रत्न पाए जाते हैं, गुण पाए जाते हैं, इसलिए इस पृथ्वी पर बहुरत्ना, ये वसुंधरा जो है बहुरत्ना है, ये पृथ्वी बहुरत्ना है, बहुरत्न वाली है, इसलिए यहाँ पे विस्मय करने की कोई आवश्यकता नहीं है। ये भी प्रश्न का हमने उस श्लोक के माध्यम से हमने पढ़ा है। पृथ्व्याम त्रीणि रत्नानि कानि, इस पृथ्वी पर तीन रत्न कौन कौन से हैं? तो मैंने अभी बताया था जलम अन्नम सुभाषितम, ये पृथ्वी पर क्या है? तीन रत्न हैं। तो इस प्रकार से ये प्रश्न आप करेंगी। उसके बाद में हम इस प्रश्न को करेंगे। इसके अंदर लिखा हुआ है मंजूसात, इस टेबल के अंदर पदानी चित्वा लिंग अनुसार लिखिए, इसको लिंग में लिखना है। कौन पुल्लिंग वाले शब्द कौन से हैं, स्त्रीलिंग वाले कौन से हैं और नपुंसक लिंग वाले कौन से हैं। तो देखिएगा यहाँ पे ये जो शब्द आया आपके वहनी, रवि और सत्येन, ये सब जो आपके पुल्लिंग के अंदर आ जाएंगे आप। और वसुंधरा, पृथ्वी, संगति, ये शब्द आपके स्त्रीलिंग में आ जाएंगे। और जो शेष बचे हुए हैं रत्न, चुकी, अन्नम, ये नपुंसक लिंग में आ जाएंगे आपके। इस प्रकार से इस प्रश्न को आपको करना है। अब लास्ट प्रश्न बच गया है, इसको देखिएगा। अद्य लिखित पदेषु धावत के संति, धावत नहीं है धातु, धातु के संति, धात्व, धात्व है।
नीचे लिखे गए पद में कौन सी धातु है भैया? तो यहाँ पहला पद है भवेत, यहाँ आपकी धातु हो जाएगी भू। तिष्ठति, यह धातु है आपकी स्था। करोति, धातु है आपकी क्रिया। पश्य, धातु है आपकी दृश्य। तो प्यारे बच्चों, आपको ये ध्यान में रखना है कि इसमें कौन सी धातु है, भू धातु है। तिष्ठति के अंदर स्था, स्था धातु जो होती है उसके रूप तिष्ठ की तरह चलते हैं और क्री धातु के रूप करोति, इस प्रकार से यह लिट लकार के रूप हैं और दृश्य के रूप पश्य की तरह चलते हैं। तो बच्चों, आज हमने आपकी संस्कृत पाठ्यपुस्तक का जो पहला अध्याय था उसको पूर्ण रूप से कंप्लीट किया है। इसको हमने श्लोकों के माध्यम से जो सुभाषितानी, जो मधुर वचन, सुंदर वचन है, वो आपको समझाने का प्रयास किया है। इनके प्रश्न उत्तर को मैंने समझाने का प्रयास किया है। तो मैं ये आशा करता हूँ, ये उम्मीद करता हूँ कि यह अध्याय आपको संपूर्ण रूप से समझ में आ गया होगा और प्रश्न उत्तर भी इसके समझ में आ गया होगा। आज के लिए इतना ही है, आगे की क्लास हम लेंगे, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।